बॉलिवूड एक्टर सुशान सिंग राजपूत सुसाइट केस में जो लोग सवालों के घेरे में हैं उनमें सबसे पहला नाम सुशान सिंग की गल्फरेंड रिया चक्रवर्ती का है रिया पर सुसान की फैमली और फैंस ने इलजाम लगाए हैं कि उनमों ने सुसान को अपने बस में कर रखा था इस तरह की कई बाते सोसल मीडिया पर ही चल रही हैं मगर अब इसमें ड्रक्स एंगल भी चुड़ता नजर आ रहा है लेटस्ट रिपोर्ट्स में रिया की कुछ वाट्सप चैट सामने आई है जिसमें एक्ट्रेस ड्रक्स के बारे में बात करती नजर आ रही है इसे सुसान्स केस के साथ जोड़ कर देखा जा रहा है मगर रिया की वकील ने इस बात का दावा किया है कि रिया ने कभी भी कोई ड्रग्स नहीं लिया और विबलेट टेस्ट कराने के लिए भी तैयार है इंडिन प्राइम न्यूस को रिया की एक वाट्स अब चैट हाथ लगी जिससे उनका ड्रग कनेक्शन सामने आ रहा है बात 17 अप्रेस 2020 की है मिरेंडा शुशी अपने मैसेज में रिया से कह रही है की हाई रिया, इस्टफ लगबग खतम हो गया है क्या हमें शौविक के दोस्त से ले लेना चाहिए मगर उसके पास के वल हैश और बढ़ ही है इसके अलावा 25 नवंबर 2019 की भी एक चैट रिया की सामने आई है जिसमें जया सा को बो कह रही है की कोफी, चाय या पानी में चार ड्रॉप डालो और उसे सिप करने को कहो 20-40 मिनट का समय लगेगा किक करने के रिया की ये चैट सामने आने के बाद से कहीं न कहीं इसका कनेक्शन सुसान के साथ जोड़ा जा रहा है हाना कि ये चैट बहुत विस्तित नहीं है और इसमें ज़्यादा कुछ साफ नहीं हो रहा मिस्ट्री बनी हुई मगर ऐसे एक क्लू की तरह देखा जा रहा है अब इसका सुशान की मौत से कितना कनेक्शन है क्या वाकई में रिया आपने बॉयफरेंच सुशान को ड्रग देती थी इसका खुलासा तो आने वाले वक्त में होगा